जी, असलाम लेकुम स्टुडेंट्स, इस आक्सफर्ड प्रोग्रेसिव इंग्लिश फर क्लास 7. लेट्स मूव तो पेज नंबर 273. इस पेज नंबर 273. दे स्टोरी नेम इस दे यंग फिलन्थ्रोपिस्ट. स्टुडेंट्स, फिलन्थ्रोपिस्ट का मतलब है, बहुत बड़ी डुनेशन करने वाला. आएं पढ़ते हैं, अपनी बुक उपन कर लें, बुक का पेज नंबर 273. 15-year-old British Pakistani singer, 15-year-old British Pakistani singer, जिसका नाम है Sarah Francis, has been chosen, उसको चूज किया गया है, उसका इंतहाब किया गया है, तू रीसीव दा बिकन फेलोशिप यंग फिलन्थ्रोपिस्ट एवाड के वो किस चीज को रीसीव कर सकती है, बिकन फेलोशिप यंग फिलन्थ्रोपिस्ट एवाड लड़की की एज क्या है, 15-year-old और उसकी नेशनली क्या है, British Pakistani है, उसका नाम क्या है, Sarah Francis है, और इसको किस purpose के लिए choose किया गया है कौन सा award उसको मिलेगा beacon fellowship young philanthropist award मिलेगा she has been chosen from amongst 765 people कितने लोग जो है इस competition के लिए participate कर रहे थे 765 लोगों ने participate किया जिसमें से सारा को भी choose किया गया कि वो award ले सके many of whom are already famous in their fields इन में से बहुत सारे लोग अपनी अपनी field में पहले ही से famous है amongst the 14 winners सारा is the only British Pakistani 14 winners हुए थे जिसमें से सारा वाहिद लड़की थी जो कि British Pakistani थी सारा was recognized for her philanthropic work to raise the profile of Afghan refugees in Pakistan using her song सारा जो है इसको ये जानी जाती थी अपने philanthropic work की वज़ा से यनि कि charity work कह ले या donation work कह ले इसका मकसद था कि पाकिस्तान में पाकिस्तान में जो Afghan refugees है अफगान महाजरीन है उनका जो living style है उनका जो life standard है उसको बढ़ाया जा सके इसमें अपने सॉंग के जरीए ये सब काम किया कैसे बला इसके सॉंग का क्या नाम है या इसके कॉंसर्ट का क्या नाम हुआ करता था voice of freedom in a number of fund raising concerts इसने बहुत सारे fund raising concerts में जो है अपने songs voice of freedom के जरीए Afghan refugees का मियारे जिन्दगी बुलंद करने के लिए बहुत बड़े पेमाने पर donation work किया इस मकसद के लिए ये ज्यादा मशूर हुई कैसा वर्क करती थी philanthropic work किस purpose के लिए Afghan refugees के life standard को upgrade करने के लिए कहां पर पाकिस्तान में इसने किस के जरीए ये सारा काम किया अपने song के जरीए और इसके song का नाम था voice of freedom in a number of fund raising concerts she raised over 12,000 pounds in one year एक साल में इसने कितने पैसे इकठे कर लिये थे 12,000 pounds which she presented in June to President Parvez Musharraf for the President's Relief Fund for Afghan refugees ये 12,000 का चेक जो है इसने उस दोर के जून 2003 को उस दोर के President Parvez Musharraf को पेश किया था किस परपस के लिए President's Relief Fund जो Afghan refugees के लिए President साहिब ने Relief Fund कायम किया था उसके लिए इसने भी donation कर दी जो इसने अपने song के जरीए अपने unity and discipline इसका जो Vice of Freedom Concerts का नाम था ये वे जिसके song थे इसके जरीए इमान, इतहाद और तन्जीम जैसे जो तीन बन्यादी रूल जो के पाकिस्तान की मरकजी इकदार हैं और ये इसने किस कैसे इस चीज़ को प्रमोट करवाया इसने जिना की जो पिशावर में स्पीच थी 1948 में काईदाज मुहमद रिजना की उनकी recording को इसने प्ले करवाके इन तीन असूलों को unity, faith और discipline को प्रमोट करवाया थ्रू दिस सॉंग सारा हैस बिन एबल टू एजुकेट हर आर्मी आफ लिसनर्स अपने सॉंग के जरीए से सारा इस काबल होगी थी कि अपने जो लिसनर्स हैं सामईन है लिसनर्स सामईन की पूरा उसकी आर्मी है सब को उनको तलीम दिला सके उनको एजुकेट कर सके जो के पाकिस्तान से बाहर बैठके इसको सुन रहे हैं Simultaneously, at the same time Simultaneously, बयक्त वकर Simultaneously, at the same time She has introduced them to Jina एक तरफ वो अपने सौंग बोर रही है दूसरी तरफ पाकिस्तान से बाहर जो इसकी आउडियंस इसको सुन रही है उन लोगों को वो Jina के बारे में काईदा महम्मद ली जिना के बारे में भी इंट्रोडियूस करवा चुकी है और काईदा महम्मद ली जिना के मैसिज को भी प्रिजेंटिड पाकिस्तानी वैलियूस इने पॉजिटिव लाइट इसने पाकिस्तानी वैलियूस को एक बिलकुल पॉजिटिव लाइट से पेश किया यानि कि एक मस्बत रोशनी में मस्बत अंदाज में पेश किया पॉजिटिव जो है पाकिस्तान का इमिज इस लड़की ने काईम किया और हाईलाइट रोशनी डाली रोशनी किस चीज़ डाली प्लाइट अफ़ लार्जली फॉर्गॉटन प्लाइट का मतलब है वेरी बैट कंडिशन वेरी बैट कंडिशन जो हो चुकी थी बहुत बुरे हलाद जो हो चुके थे लार्जली फॉर्गॉटन बड़े पे माने पर जिसको नजर अंदास कर दिया गया था तू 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 थ्री मिलियन अफ़िजीस इन पाकिस्तान दो से तीन मिलियन अफ़िजीस जो के पाकिस्तान आये थे उनको बिलकुल भी नजर अंदास कर दिया गया था इस चीज़ को इस लड़की ने हाईलाइट कर वाया जब वो पेश करते हैं जो जार्डन ब्राउन साहब है उन्होंने किस चीज को सारा को किस चीज का प्राइस दिया था यंग फिलन्थ्रोपिस्ट का और फिलन्थ्रोपिस्ट मैं पहले कह चुगा हूँ बहुत बड़े पे माने पे डुनेशन करने वाले को कहते है और कहां पे ये प्राइस दिया गया है डौनिंग स्ट्रीट में डौनिंग स्ट्रीट के बारे में ये लास पेराग्राफ डिटेल लिखी है यहां पे स्टुडन्ट खुद भी इसको रीड कर सकते है और ये डौनिंग स्ट्रीट के दर है लंजन में इंग्लेंड में वो इदारा है जहां पे फाइनन्स या समझ लें एक बैंक जैसा इदारा है वहां का ब्रिटिश चांसलर थे ये जॉर्डन ब्राउन इन्होंने ना सिर्फ उसको मेडल हैंड ओवर किया बलके इससे बढ़कर भी ये एक बहुत बड़ा एवाड था उसके लिए सारा को एडमिशन मिल जाएगा वो एडमिट होगी किस चीज़ के लिए Lifetime Membership सारी जिदगी की उसको Membership मिलेगी किस चीज़ की Beacon Fellowship Beacon Fellowship की उसको Membership मिलेगी ये कैसा गृप है A group whose advice on the best practices in philanthropy is listened एक ऐसा गृप है जिसकी जिसकी जो है क्या पीछे लाइन पर है अपने A group whose advice एक ऐसा गृप जिसका श्रूप On the best practices in philanthropy is listened एक ऐसा ग्रूप है ये जो है बीकन फैलोशिप एक ग्रूप है जिसके मश्वरे पर अमल करके best practices in philanthropy जो है उसके बारे में सुना जाता है कि कैसे आप बहुत बड़े पिमाने पर लोगों की मदद कर सकते हैं डोनेशन करके ये इदारा जो बीकन फैलोशिप वला है ये काम करता है इसके मश्वरे पर लोगों को पता चलता है कि कैसे दूसरों की मदद करनी है इन अदर वर्ड़ पाकिस्तान विल हैव आ यंग इमबैसिजर और अप्रेस्टिजियस और इन्फलेंशल कमेटी दूसरे अलफाज में यू कहलीजिए कि पाकिस्तान के पास एक छोटी उमर की यंग इमबैसिजर है और एक प्रेस्टिजियस का मतलब है रेप्यूटेबल यानि के मशूर और इन्फलेंशल कमेटी की एक यंग इमबैसिजर है जो के आगे से जाके मशूरा देती है और इन्फलेंशल कमेटी पाकिस्तान की एडवाइज करती है हाई लैवल गोवर्मेंट बाडिस को दूसरे मुमालिक की नॉन गोवर्मेंट और्गनाइजेशन को और इवन वर्ल्ड लीडर्स को ये जो है क्या करते है अडवाइस पेश करती है दुबारा लाइन पढ़ें दूसरे अलफाज में पाकिस्तान को एक यंग इमबैसिजर मिल गई और अप्रेस्टीजियस का मिनिंग मैंने बताया है यहां तक के दुनिया के बार के लीडर्स को यहां तक के दुनिया के बार के लीडर्स को भी सारा इस कमिंग तो बी रेकुगनाईस ऐस अ मौडरन डे पाकिस्तानी हीरो विद दा अबिलिटी तो रेस सिंगल हैंड़ली दा एस्पारेशन आफ एन इंटायर जिनरेशन आफ यूथ सारा इस कमिंग तो बी रेकुगनाईस सारा अब जानी जाने लगी है एक मौडरन डे पाकिस्तानी हीरो के तोर पर जिसके अंदर ये सलाहियत है अबिलिटी है कि वो इकठा कर सकती है रेस करना बढ़ाना इकठा करना बढ़ाना इदर मतलब है बढ़ाना सिंगल हैंड़ली अपने अकेले हाथ इसके अंदर ये सलाहियत ही कि ये अकेली ही जो है ये बढ़ा सकती है एस्पारेशन्स को हवाहिशात को एस्पारेशन्स डिजायर्स या हवाहिशात कि इसकी इंटार जनरेशन आफ यूद सारी जो नोजवान नसल है पूरी की पूरी नोजवान नसल की जो हवाहिशात को उनकी डिजायर्स को उनके जजबे को बढ़ाने के लिए ये अकेली ही काफी थी ये जो सैरा है अकेली ही काफी ही और ये वाहिद पाकिस्तानी हीरो है अगर तो ये सारी जनरेशन के जजबे को ना भी बढ़ा सकी लेकिन नोजवान कोम के जजबे को तो ज़रूर बढ़ाएगी वो ना जिरफ अपने आफ को ब्रिटिश एशियन ही नहीं कहलवाती क्योंके यूके में रहने वाले जो ऐसे लोग हैं यूके में रहने वाले लोगों का सबसे ज़्यदा आम नाम तो यही होता है जिनके इनसेटरी, बापदाधा, इस सoritी और वो सतनान, यानि कि इंडिया पाकिस्तान की सरजमीन से बिलॉट करते थे जूके में ऐसे लोगों को ब्रिटिश एशियन कहकर पकारा जाता था वो कहती थी कि मुझे Britishасian ही नाख बलके कहें वो कहती ही थी किया Instead, she calls herself a British-pakistanacy वो कहती थी ना صرف मुझे British- Assian पकारो बलके इसकी बजाए British-pakistanی कहोगे तो ज्यादा बेहतर होगा PROWDLY DISPLAYING HER ROOOTS FOR ALL TO SIE वो बड़े फहर के साथ शो करती है अपनी रूट्स को यानि कि उसका तालुक किस मुलक से जुड़ा है वो सब को बताती है कि मेरा तालुक पाकिस्तान से जुड़ा है Her love for Pakistan is one of Sarah's most outstanding qualities Sarah की सबसे ज़दा जो जबर्देस qualities है उसमें उसका पाकिस्तान के लिए प्यार है Recently she was approached by the Pakistan high commission in कुलंबो कुलंबो सीरी लंका का शहर हाल ही में रिसेंटली हाल ही में उसको अप्रोच किया यानि कि उस से राप्ता किया कि इसने पाकिस्तानी हाई कमिशन में और पाकिस्तानी हाई कमिशन किस मुलक में था उस ताम सीरी लंका के शहर कुलंबो में और किस मकसद के लिए फार दे यूज आफ हर सांग वाइस अफ फ्रीडम इन दे जैनवरी 2004 जिनाडे सेलिबरेशन जो जनवरी 2004 में होनी थी उसका सांग उस सेलिबरेशन में यूज किया गए अगर्चा उन लोगों ने उसका बहुत सारे माटिरियल्स की प्राइस पे करना चाही शी रिफ्यूस उसने इंकार कर दिया तो अकसेप्ट आ सिंगल पैनी एक रुपईया धेला भी अकसेप्ट करने से उसने इंकार कर दिया as she consistently done in all her dealings with Pakistan क्योंकि consistently लगादार उसने पाकिस्तान के साथ जितनी भी dealings की थी उसने वो जो है एक रुपईया भी नहीं लिया demonstrating इससे ये show होता है कि उसकी genuine commitment थी pure उसके commitment थी उसके वादे थी to serving हर नेशन के वो अपनी कौम को खिदमत करेगी and its interest और कौम के मुफाद का भी हयार रखेगी interest मुफादात as well as the poor and needy around the world साथ ही साथ पूरी दुनिया के गरीब और जरूरतमन लोगों का भी हयार रखेगी Okay student thank you for listening it's for class 7 page number 273 and the story name is the young philanthropist Okay thank you for watching Allah Hafiz you